Good evening everyone. अब हम लोग ऐसे Unit 1 कंप्लीट कर चुके थे, है कि नहीं। अब हम लोग को Unit 2 करना है, ठीक है। Unit 2 जिसमें से Current Electricity, ठीक है। Unit 1 में चैप-, पांच चैप्टर थे, पांचों चैप्टर को हम लोग कंप्लीट कर कर चुके थे, ठीक है। Unit 1 हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स था। अब हमारा Unit 2 जिसका नाम है Current Electricity, ठीक है। इसका, इसको इसको चैप्टर वाइज नहीं, बाकी दो पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे। बाकी हमारा Unit 2 कंप्लीट, और Unit 2 के अंदर जितने भी चैप्टर्स आते हैं हम आपको बताए हुए थे, ठीक है। एक प्रीवियस वीडियो हम डाले हुए थे पहले, जिसमें कौन से Unit में कितने सारे चैप्टर्स आते हैं वो बताया हुआ था मैंने। अब वो वाला चैप्टर है सो आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, Unit 2 कंप्लीट करने पर। लेकिन स्टार्टिंग करने से पहले हम है सो कौन-कौन से पॉइंट्स पार्ट ए में पढ़ेंगे, ठीक है। दो पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। तो पार्ट ए में कौन-कौन से पॉइंट्स को हम लोग पढ़ेंगे वो अभी हम बताएंगे, ये इसमें नोट डाउन किया हुआ है वो भी बताएंगे हम। और पार्ट बी में क्या-क्या पढ़ेंगे वो ना हम बोल के भी बताएंगे, ठीक है। बाकी फिर बाद में जब पार्ट बी में आएंगे उसके बाद शुरू करेंगे, ठीक है। तो चलिए my dear friends, हम लोग लेट नहीं करते हुए हम लोग स्टार्टिंग करते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं पार्ट ए Current Electricity, ठीक है। Current Electricity part A by Abhinav Prasad, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं सबसे पहला जो है हम लोग है सो इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, ठीक है। इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे कि क्या है Current Electricity इसके बारे में। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे करंट कैरेज, ठीक है। करंट कैरेज मतलब करंट है सो कैरी कैसे करता है, ठीक है, वो पढ़ेंगे। ये सब पॉइंट्स हैं, ठीक है, नोट डाउन करते जाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है वो हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट मीन्स अगर कोई वायर है और यहाँ बल्ब लटका हुआ है, स्विच ऑन करते हैं जब हम, तो ये बल्ब कैसे जाता है, तो इलेक्ट्रिक करंट के माध्यम से जाता है ना, तो वो क्या होता है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे concept of drift velocity. Drift velocity के कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे, मोबिलिटी के बारे में पढ़ेंगे, और फिर उसके बाद relation between current and drift velocity. अब हम लोग उसके बाद क्या पढ़ेंगे, दो, अ, करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच के रिलेशन को पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद ओम्स के नियम को पढ़ेंगे, ओम्स लॉ जो बहुत ज़्यादा इस चैप्टर में मायने रखता है, ठीक है। फिर रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ेंगे, जो, अ, क्या बोलते हैं उसको, अ, विरोध, विरोधाभास, मतलब जो विरोध प्रकट करता है, रुकावट बनता है, उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर कंडक्टेंस एंड कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ेंगे, कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी के बारे में। फिर करंट डेंसिटी के बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट हम लोग। फिर microscopic form of Ohm's law, Ohm's law के माइक्रोस्कोपिक फॉर्म के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। फिर effect on resistance of a wire on stretching, ठीक है। जब एक वायर में सो रेजिस्टेंस का इफेक्ट कैसा होता है रेजिस्टेंस के ऊपर में, वो भी हम लोग पढ़ेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे variation of resistance with temperature.
टेम्परेचर के घटाने और बढ़ाने पर जो विरोध प्रकट हो रहा है वो कैसा कम या ज़्यादा होता है वो पढ़ेंगे। फिर variation of resistivity with temperature, वहाँ रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी दोनों अलग अलग चीज़ें, ये कब टेम्परेचर के साथ में कैसे बदलता है ये पढ़ेंगे, ठीक है। फिर रजिस्टर के बारे में पढ़ेंगे, फिर ohmic and non ohmic circuit elements के बारे में पढ़ेंगे, फिर सुपर कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर, रजिस्टर के कॉम्बिनेशन के बारे में पढ़ेंगे, सेल के बारे में पढ़ेंगे, ईएमएफ के बारे में पढ़ेंगे and internet resistance of a cell के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। आ, मतलब इंटरनल एक सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ेंगे। फिर grouping of identical cells, grouping of unidentical cells, फिर comparison between EMF and terminal potential difference of cell, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। फिर हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट, फिर इलेक्ट्रिक पावर, फिर इलेक्ट्रिक एनर्जी, फिर उसके बाद मैक्सिमम पावर थ्योरम, ठीक है, फिर उसके बाद efficiency of source of EMF, और उसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स को देखेंगे, ठीक है। इतना जो भी अभी टॉपिक्स बताया फ्रेंड्स वो हम लोग को पार्ट ए में पढ़ना है, ठीक है। पार्ट बी में जानना चाहोगे क्या क्या पढ़ना है, सोच रहे बाप रे पार्ट ए में तो इतना सारा टॉपिक है तो पार्ट बी में कितना होगा। पार्ट बी में ज़्यादा नहीं है, पार्ट बी में जो भी है, जो भी आता है पार्ट बी से ही आता है। बहुत कम टॉपिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से पहला टॉपिक है, याद रखिएगा, किरचॉफ्स लॉ, ठीक है, ये है। दूसरा टॉपिक व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होता है ये भी बताएंगे, ठीक है। फिर स्लाइड वायर ब्रिज, फिर पोटेंशियोमीटर, इससे हर एक साल लगभग में क्वेश्चन करता है, ठीक है। फिर एप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियोमीटर, पोटेंशियोमीटर के एप्लीकेशन के बारे में पढ़ेंगे। फिर वोल्ट मीटर और पोटेंशियोमीटर क्या क्या है ये दोनों के मतलब बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, ये दोनों के बारे में डिफरेंस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इतना हम लोग पार्ट बी में पढ़ेंगे, ठीक है। पहले पार्ट ए कंप्लीट करते फिर फिर पार्ट बी कंप्लीट करेंगे। तो हमारा पहला अगर देखे तो क्या है, इंट्रोडक्शन। चलो इंट्रोडक्शन शुरू करते हैं। नहीं मतलब एक ही दिन में ऐसा नहीं है कि करवा दूंगा, बट धीरे धीरे ही, लेकिन थोड़ा अब ना कोशिश करूँगा कि एक दिन में दो तीन वीडियो मतलब अच्छे से चले जाए और छोटा छोटा वीडियो जाएगा जिससे आपको समझने में इजी होगा, ठीक है। हम्म अब देखते हैं इंट्रोडक्शन में क्या, the branch of physics which deals with the study of charges in motion is called as current electricity. Physics का वह ब्रांच जिसमें सो हम लोग चार्ज के मोशन के बारे में, चार्ज के गतिविधि के बारे में पढ़ते हैं, उसी को बोलते हैं Current Electricity. मतलब कोई वायर है, अगर इसमें करंट पास हो रहा है तो कुछ तो चार्ज उर्ज दौड़ रहा होगा तब ना करंट पास हो रहा है, क्योंकि बिना चार्ज का करंट पास कभी नहीं होता। तो उसका जो मोशन कर रहा है ये चार्ज, तो इसके मोशन के बारे में जो पढ़ेंगे हम लोग उसी को बोलते हैं Current Electricity. समझ में आ गया? आ गया। चलिए हम्म, ये हाँ चलो ये वाला एक और टॉपिक कर लेते हैं, ठीक है। करंट कैरी कैरियर्स क्या होता है, ठीक है, करंट कैरियर्स तो क्या होता है वो देखते हैं। The charge particles which constitute the current in solid, liquid and gases are called as current carriers, ठीक है। अगर कोई भी चार्ज पार्टिकल है वो, वो अगर चार्ज पार्टिकल है, ठीक है, अगर वो करंट है सो पास करता है किस किस से, एक सॉलिड से या फिर एक लिक्विड से या फिर एक गैस से, ठीक है, उसी को बोलते हैं करंट कैरियर्स, ठीक है। यानी मतलब ऐसा ढोए कैरियर्स मतलब क्या, ढोने वाला, और करंट मतलब बिजली, बिजली को ढोने वाला, ठीक है, मतलब माध्यम एक समझिए, और माध्यम यहाँ सॉलिड, लिक्विड और गैस के फॉर्म में, ठीक है। सॉलिड अगर देखें तो इसमें इलेक्ट्रॉन होता है, फ्री होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन होता है जैसे मैं कंडक्टर, और इलेक्ट्रॉन एंड होल्स होता है सेमी कंडक्टर, ठीक है। लिक्विड में देखें तो पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस होते हैं, ठीक है, और गैसेस में भी देखें तो पॉजिटिव आयन होता है एंड इलेक्ट्रॉन होता है, जो कि इलेक्ट्रॉन लिक्विड और सॉलिड्स में नहीं था, ठीक है, मतलब था, मतलब सॉलिड इसमें इलेक्ट्रॉन होता है बट फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, ठीक है, इसमें पॉजिटिव आयंस होता है, ठीक है। यानी ये, ये है सो मतलब करंट कैरियर्स में सॉलिड फॉर्म में क्या होता है, और फिर मतलब इलेक्ट्रॉन्स और आयंस, और लिक्विड फॉर्म में क्या होता है और गैसेस फॉर्म में क्या होता है वो। अब नेक्स्ट डे से हम आज ज़्यादा लॉन्ग नहीं खींच रहे, ठीक है, आज बस स्टार्टिंग करें, बाकी हम कल से ना आप लोग का कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। अब है सो हम लोग है सो आगे इलेक्ट्रिक करंट पढ़ेंगे, जो कि नेक्स्ट क्लास से पढ़ेंगे, ठीक है। तो तैयार हो जाए माय डियर फ्रेंड्स एक नए Unit के तरफ जाने के लिए, एक नए Unit को सुनने के लिए और एक नए Unit का मज़े लेने के लिए कि हाँ इसमें क्या पढ़ना है। आपको तो पता है ना, आपके घर में जो बिजली जल रही है, अभी आप बैठ के जहाँ पढ़ रहे हो लाइट जल रही है वहाँ पे, तो उसके उस वो जल कैसे रही है, आखिर में वो क्या है उसके अंदर, वो जो तार है वो जुड़ा हुआ है वह बोर्ड से, तो उसके अंदर में क्या जा रहा है जिसके कारण से लाइट जल रहा है, वो सारा कुछ इसमें पढ़ेंगे। तो सोचो कितना ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। प्रैक्टिकल तौर पे समझिएगा, ठीक है, क्योंकि ये, ये थ्योरी वगैरह समझने से ना वो ये सब एग्ज़ाम तक ही रहता है, बट प्रैक्टिकल समझिएगा तो प्रैक्टिकल लाइफ में किसको समझा भी पाइएगा, ठीक है। तो I hope my dear friends आप लोग को इंट्रोडक्शन क्लासेस बढ़िया लगा हो, और फिर कल से हम लोग Unit टू की और मूव ऑन करेंगे एंड बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे। तो all, all the best my dear friends, and आप लोग को अच्छे से स-, मतलब, अ, पढ़ाई करके अच्छे से हर एक चीज़ काम करके सोइए, एंड फिर कल नेक्स्ट डे से हम लोग, अ, शुरुआत करेंगे, ठीक है। Thank you.